यह है मेरे 12th board का रिजल्ट। अगर मैं मार्क्स पढ़ने जाऊँ तो इंग्लिश में 95, मैथमेटिक्स में 95, फिजिक्स में 95, केमिस्ट्री में 98, फिजिकल एजुकेशन में 71 और कॉमर्शियल आर्ट्स में 97। टॉप 5 सब्जेक्ट्स के काउंट करो तो इट्स मिला जुला के 96%। आप बोलोगे यार 96% तो मतलब ठीक है यार, पढ़ने में अच्छा स्टूडेंट होगा, 96% आ गया, बट ऐसा नहीं है। इसके पीछे एक बहुत ही इंस्पायरिंग, बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी है। तो नो मैटर तुम अभी boards देने वाले हो, नहीं देने वाले हो, दे चुके हो, इस video को लास्ट तक देखना क्योंकि ये स्टोरी तुम्हें डेफिनेटली इंस्पायर करने वाली है। मैंने फिर से कैलकुलेट किया, फिर 96 आ रहा है, फिर से कैलकुलेट किया, फिर से 96 आ रहा है। मतलब मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा था क्योंकि मेरे लिए 96% बहुत ज़्यादा था यार उस टाइम के लिए। And it was the first time जब मेरी पिक्चर ऐसे न्यूज़पेपर में छपने वाली थी। उस पिक्चर में मैंने क्या किया, पहले तो अपने बाल को खड़ा किया, फिर मैंने चश्मा निकाला और साथ में मेरे मम्मी पापा थे। मुझे अभी भी याद है, मेरा लैपटॉप रखा हुआ था एंड मेरी मम्मी मेरे साथ थी। मम्मी ने बोला कि लैपटॉप ऑन करो एंड रिजल्ट खुला। कहानी की शुरुआत होती है क्लास टेंथ से। क्लास टेंथ में मुझे टेन सी जी पी आया। सबको लगा कि यार बहुत ही इंटेलिजेंट लड़का है क्योंकि टेन सी जी पी ए ले आया। तो फिर एक बहुत ही होड़ शुरू हो जाती है कि आपको इलेवेंथ में क्या लेना है, आपको साइंस लेना है, आर्ट्स लेना है, कॉमर्स लेना है। बट ऑब्वियसली टेन सी जी पी ए किसी बच्चे ने लाया तो उसको तो साइंस लेना पड़ेगा। ये तो मतलब लिखा जोखा होता है किस्मत का हमारे यहाँ, एटलीस्ट बिहार में तो होता है। मैंने मैथ्स लिया एंड ये डिसीजन बन गया कि मैथ्स लेना है, बट अभी भी एक चीज़ थी कि मैथ्स लेना तो है बट आगे करना क्या है। फिर एक चीज़ मैंने नोटिस किया ना कि मेरे जितने फ्रेंड्स हैं वो एक एग्जाम दे रहे हैं एंड उसके एग्जाम्स दिए जा रहे हैं, कह रहे हैं कि उसमें अगर अच्छा परफॉर्म करते हैं ना तो स्कॉलरशिप मिलता है। तो मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि वो किस चीज़ का स्कॉलरशिप टेस्ट है, क्या है, बट उन कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के नाम थे नारायणा, Fittjee और आकाश। तो मैंने लिटरली उन एग्जाम्स में जो अपेयर किया मैं, तो बस इसलिए अपेयर कर रहा था क्योंकि मेरे फ्रेंड्स दे रहे थे। मुझे कोई आइडिया नहीं था कि वो IIT JEE के लिए पढ़ाते हैं इसलिए एग्जाम देना होता है एंड ऑल that. मैंने बोला चलो ठीक है, सबको दे रहे तो मैं भी देता हूँ। तो सारे एग्जाम्स मैंने दिए एंड उसमें से एक एग्जाम में जो कि नारायणा का एग्जाम था, मुझे 80 या 90% स्कॉलरशिप मिल रहा था, जो कि बाद में पता चला कि सबको मिल जाता है क्योंकि वो प्लान ही ऐसे करते हैं कि मैक्सिमम बच्चों को उनके यहाँ एडमिशन मिल सके। तो 90% स्कॉलरशिप मिल रहा था। अब मेरे पास दो चॉइसेस थी कि या तो मैं JEE IIT वगैरह का प्रिपरेशन करने के लिए कहीं पे नन स्कूलिंग करके नारायणा चले जाऊँ हैदराबाद, या फिर दूसरा ऑप्शन ये था कि मैं अपने शहर में रुकूं, स्कूलिंग करूं, फिर साथ में कोचिंग करूं। मतलब बहुत ज़्यादा टेंशन चल रहा था। बहुत सारे लोगों से फीडबैक लिए गए घर वालों के द्वारा, मेरे द्वारा कि क्या करना चाहिए, बोर्ड पे फोकस करना चाहिए, jee mains advance पे फोकस करना चाहिए, साथ में करना चाहिए, करना क्या चाहिए। और फाइनली कॉन्क्लूजन ये निकला कि यार एक काम करते हैं, अभी के लिए ना सिर्फ boards पे फोकस करते हैं, jee mains advance के लिए भी पढ़ाई करते हैं, बिल्कुल छोड़ेंगे नहीं, वरना फिर बेस बहुत ही वीक हो जाएगा एडवांस के लिए, मेंस के लिए। लेकिन वह खुद से पढ़ाई करेंगे। एंड जो शहर है तुम्हारा कटिहार, तुमको वहीं पे रुकना है, वहीं पे तुम boards के लिए स्कूलिंग जाओगे और साथ में खुद से jee mains advance के लिए तुम कोचिंग के मटेरियल्स खरीद लोगे, उसको सॉल्व करोगे। जिस टीचर से तुम boards के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो उन्हीं टीचर के पास जाके jee mains advance के डाउट्स भी क्लियर करोगे। तो ये सारी चीज़ें डिसाइड हुई। अब मेरे को लगा यार जिस टीचर से मैं boards के लिए पढ़ूंगा वो मुझे jee mains and advance भी पढ़ा देंगे। लोग पता नहीं क्यों इतने पैसे खर्च कर रहे हैं Fittjee नारायणा वगैरह में जाके। तो मैंने क्या किया नेक्स्ट स्टेप कि मैंने अपने होम टाउन के कटिहार के एक स्कूल में अपना एडमिशन करा लिया इलेवन ट्वेल्थ के लिए। यहाँ पे लोकल कोचिंग ज्वाइन कर लिया ढेर सारा एंड फिर चला गया पटना। पटना क्या करने के लिए गया और रहने के लिए नहीं, क्योंकि स्कूल तो यहाँ था यार। पटना गया कोचिंग का मटेरियल खरीदने के लिए। मैं पटना गया एंड वहाँ पे Fittjee का पूरा मटेरियल खरीद के आ गया। लाइक लिटरली मुझे याद है कि एक पूरा झोला भर गया था मेरा। झोला कहते हैं हम बिहार में एक वर्ड होता है। एक पूरा बैग, कैरी बैग पूरा भर गया था। उसमें कोचिंग का पूरा मटेरियल था Fittjee का, साथ में बहुत सारे अच्छे बुक थे like K C Sinha, like Cengage Learning, R D Sharma से लेके आई ई एरोडोव से लेके क्रोटोव से लेके सब कुछ खरीद लिया था मैंने उस दिन, ठीक है। इतना ज़्यादा हो गया था कि मेरे साथ मेरे मामा गए थे तो उनको हम हाथ में से उठा नहीं पा रहे थे, तो ऐसे उनको शोल्डर पे उठाना पड़ा था। सारे बुक्स लेके हम कटिहार आते हैं एंड स्कूलिंग शुरू होती है, ठीक है। स्कूलिंग शुरू हुई, जोश तो पूरा हाई था कि मैं अपने होम टाउन में रह के JEE advance mains clear करूंगा एंड बोर्ड में भी फाड़ दूंगा। जब कोचिंग में जो भी चल रहा था, जैसे मान लो एटॉमिक स्ट्रक्चर चल रहा है, तो साथ में मैं ना उसका एडवांस लेवल, मेंस लेवल Fittjee का मटेरियल बनाने लगा। अब जब मटेरियल बनाता था तो ऑब्वियसली उसमें डाउट आएगा, राइट, क्योंकि कोचिंग वाले टीचर ने कुछ पढ़ाया, उसको मैं पढ़ के क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ इधर एडवांस लेवल, मेंस लेवल का। तो प्रॉब्लम ये होती थी ना कि जब मैं उन डाउट्स को लेके कोचिंग वाले टीचर्स के पास जाता था तो वो डाउट्स बता तो पाते थे, ऐसा नहीं कि उनको आता ही नहीं था, डेफिनेटली आता था, तभी वो पढ़ा रहे थे, लेकिन उनको बताने में बहुत टाइम लगता था एंड कई बार उनके पास टाइम होता नहीं था। टाइम क्यों लगता था? क्योंकि वो प्रैक्टिस में नहीं थे। जस्ट इमेजिन कि कोई अगर Fittjee, नारायणा, अनअकैडमी किसी भी प्लेटफॉर्म पे अगर मान लो पढ़ा रहा है तो उसने कितना प्रैक्टिस कर रखा होगा उन क्वेश्चंस का। वो रेगुलर प्रैक्टिस में भी होगा क्योंकि बच्चों को रोज पढ़ाता है उस लेवल के क्वेश्चंस को। बट कोचिंग के टीचर्स जो कि अभी boards के लिए पढ़ा रहे हैं, वो एडवांस का लेवल का क्वेश्चन ऐसे तुरंत चुटकियों में तो सॉल्व कर नहीं पाएंगे। तो मुझे रियलाइज हुआ कि जब भी मैं टीचर के पास अपने डाउट लेके जा रहा हूँ ना, तो उसको या तो वो सॉल्व करने में बहुत टाइम लगा रहे हैं, एक एक क्वेश्चन आधा घंटा लग रहा है, या फिर सॉल्व हो ही नहीं पा रहा है, जबकि boards के लिए वो बहुत परफेक्ट पढ़ा रहे थे, मतलब इतना अच्छा कि मैं बता नहीं सकता। तो अब होने ये लग गया कि मैं एडवांस मेंस लेवल के क्वेश्चंस अटेम्प्ट करता था, प्रैक्टिस करता था, बट उन्हीं चैप्टर्स के जो कि मुझे ईजी लगते थे एंड जो कि पढ़ने में मुझे बहुत ज़्यादा मजा आता था। फॉर एग्जाम्पल ग्रेविटेशन, जो कि बहुत ही चिंदी सा चैप्टर होता है। For example general organic chemistry, मुझे मजा आता था, तो मैं उनका मेंस एडवांस कर लेता था। बट बाकी चैप्टर्स मैथ्स के ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल चैप्टर्स ऐसे थे जिनका मैंने मेंस एडवांस लेवल पूरा किया। तो ऐसे करते करते इलेवेंथ ऐसे टाइम पास में फांकी मारने में निकल गया। फांकी मारना is a great word that I use, that's basically मैंने कुछ नहीं किया। तो इलेवेंथ किसी तरीके से मैं निकल गया ना तो मैंने एडवांस मेंस लेवल पढ़ा बहुत अच्छे से एंड बोर्ड लेवल भी बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा, क्योंकि स्कूल में एग्जाम्स बहुत ज़्यादा ऐसे हार्ड एंड कोर फॉलो नहीं होते थे। मैं स्कूल जाता था, कई बार नहीं भी जाता था क्योंकि स्ट्रिक्ट अटेंडेंस पॉलिसी नहीं थी। कोचिंग जाता था हर दिन, क्लास करता था, बट ऑब्वियसली कोचिंग के टेस्ट भी, मतलब घर पे रह के तुम कितना पढ़ोगे यार, कोई कंपटीशन वाला माहौल नहीं है, आसपास के लोग भी इतने ज़्यादा एंथुसियास्टिक नहीं है कि मुझे फाड़ देना boards में and all that. And boards में फाड़ना भी तो boards तो 12th में आता है, इलेवेंथ में तो कुछ कुछ करके बस निकल गया। अब जब इलेवेंथ खत्म हुआ ना, तो मैंने बात किया कुछ कोटा और दिल्ली के अपने कुछ फ्रेंड्स से जो कि मेरे स्कूल के थे, टेंथ में मेरे साथ थे एंड वो बाहर गए थे पढ़ने के लिए।
जब उनसे बात किया तो दे आर लाइक यार एक साल बचा एडवांस मेंस के लिए, बोर्ड्स का भी टाइम आ गया है, मैंने ये खत्म कर लिया, इलेवंथ में मैंने इतना फाड़ दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, फ्यूचर का मैंने ये सोचा कि मैं इस आईआईटी में जाऊंगा वगैरह वगैरह। मेरा दिमाग खराब हो गया सुन के। आई एम लाइक कि यार ये बेचारे बेचारे मतलब मैं बेचारा, इन्होंने इतना कुछ पढ़ लिया है एंड मैं यहाँ पे इलेवेंथ का syllabus भी मैंने ठीक से कवर नहीं किया है। कुछ लोग तो ऐसे थे जिन्होंने इलेवेंथ में पहले इलेवेंथ का syllabus खत्म कर लिया था और 12th शुरू कर दिया था। तो मेरा दिमाग बिल्कुल खराब हो चुका था, मैं बहुत ही डिमोटिवेटेड था। फिर 12th शुरू हुआ तो I was like यार इलेवेंथ में जो हुआ सो हुआ, इलेवेंथ को बिल्कुल साइड करते हैं, 12th में अब बहुत अच्छे से फोकस करेंगे। और इलेवेंथ में एक चीज़ मैंने की थी शुरुआत में कि मैं मेंस एडवांस पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा था, बट क्योंकि क्योंकि मुझे पता था अब कि यार मेरा डाउट्स यहाँ पे क्लियर नहीं होना, तो 12th में ना आप थोड़ा एक काम करते हैं, अपने आप को पूरा फोकस करते हैं बोर्ड के लिए। बहुत लोग होते हैं ऐसा जो कि इलेवेंथ वेस्टेड करके बहुत सैड हो जाती है कि इलेवेंथ वेस्ट हो गया, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। I won't suggest you this same thing कि तुम भी ऐसा करो कि बिल्कुल एडवांस मेंस पे फोकस करना छोड़ दो। एक्चुअल में क्या करना चाहिए वो एक अलग कंसर्न है, उसको अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर तुमको एडवांस मेंस भी निकालना है इलेवंथ के बाद भी, अगर तुम्हारा इलेवंथ वेस्ट हो गया तो वो एक बात की चीज़ है जो कि मैंने अब सीख लिया। बट मैंने उस टाइम ये किया कि मैंने डिसाइड किया कि नहीं, मैं इलेवेंथ में जो भी गलतियां की उसको भूल जाऊंगा एंड 12th में सिर्फ और सिर्फ boards पे फोकस करूंगा। 12th का शुरुआत हुआ तो जो चीज़ें मैंने फॉलो करना शुरू की इज़ मैं कोचिंग बहुत रेगुलर जाने लगा, कोई क्लासेस मैं मिस नहीं करता था। जो बोर्ड लेवल वाले मेरे टीचर थे मेरे शहर में, उन्हीं के क्लासेस जाता था। जो तरीके मैं फॉलो करता था वो ये था कि जैसे मान लो मेरे केमिस्ट्री वाले टीचर थे, तो केमिस्ट्री वाले टीचर यहाँ पे one of the best teachers है एंड उन्होंने केमिस्ट्री बहुत सालों से यहाँ पे पढ़ा रखा था, तो उनके ना प्रीवियस बैच के नोट्स मिल जाते थे। तो जब भी मैं क्लास जाता था ना, तो जो भी चैप्टर्स टीचर पढ़ा रहे होते थे मैं उनको पहले से पढ़ के जाता था। फॉर एग्जाम्पल अगर वो हेलो अल्केन्स और हेलो एरीन्स पढ़ाने वाले हैं तो ऐसा नहीं है कि मैं डायरेक्टली क्लास में बैठ जाऊंगा जाके, मैं पहले खुद से उस चैप्टर को एनसीईआरटी से रीड करके आता था, सर के प्रीवियस ईयर के नोट्स पढ़ के आता था एंड तब जाके कोचिंग में बैठ के सर को फिर से सुनता था, इवन दो मैं उनके नोट्स को पढ़ के आया था। तो ये चीज़ मैंने सिर्फ केमिस्ट्री में नहीं की, मैंने फिजिक्स में भी किया, मैथ्स में भी किया। सीन ये था कि दिसंबर आते आते तो 60% कवर हो गया था एंड ये मैं दिसंबर की बात कर रहा हूँ, 60% is still not that great, right? क्योंकि मेरे शहर का तो ये सिस्टम है कि जो पहला बुक है उसको पढ़ाने में टीचर्स लगाते हैं सात महीने, सात आठ महीने, ठीक है, और जो दूसरा बुक है उसको पढ़ाने में लगाते हैं चार महीने। ये क्या सिस्टम है, मुझे लगता है पूरे इंडिया में मैक्सिमम जहाँ ये चलता है, जहाँ पे भी boards के लिए पढ़ाया जाता है। फर्स्ट हाफ में इतना सा पढ़ाएंगे, सेकंड हाफ में इतना पढ़ाएंगे। अब मेरे कुछ दोस्त थे, मैं नाम नहीं लूंगा, तो जो मेरे दोस्त थे उनका ऐसा था कि उन्होंने बहुत ज़्यादा syllabus कवर कर रखा था। मतलब दिसंबर तक जब मैं सेकंड बुक पढ़ना शुरू करने का सोच रहा हूँ कि अब करना है शुरू, तीन महीने में एग्जाम है, बाकी दोस्त मेरे ऐसे हैं कि सेकंड बुक भी कवर कर रखा है। क्यों? क्योंकि वो कुछ ऐसे टीचर से पढ़ते थे या फिर उनको किसी ने गाइड कर दिया कि तुम्हारे टीचर ऐसे पढ़ाने वाले हैं, तुम्हें पहले से पढ़ना पड़ेगा, जो भी रीज़न था, बट वो मेरे से आगे थे। एंड उसमें से एक मेरा फ्रेंड था, उसका नाम मैं लूंगा नहीं, उसको नाम ले लो क्या, छोड़ो हटाओ, उसका नाम मैं मनीष बोल देता हूँ अभी के लिए। तो जो मनीष था, नाम उसका एम से ही था लेकिन, ठीक है, <laughs> तो मनीष का सिलेबस पूरा खत्म हो जाता था पहले ही। जब भी हम डिस्कशन करते थे ना, वो मेरे को बताता कि मेरा सिलेबस इतना खत्म हो गया है। And I always used to be कि लाइक यार शिट, इस बंदे का सिलेबस इतना खत्म हो गया है, मैंने तो इतना कम खत्म किया, मेरे पास टाइम इतना कम, मैं क्या करूँ, करूँ तो करूँ क्या, बोलूँ तो बोलूँ क्या। बट मैंने कभी अपने आप को डिमोटिवेट होने नहीं दिया। मैंने बस यही सोचा कि ठीक है यार, कोई बात नहीं, अभी ये मेरे से ज़्यादा जानता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैटर ये करता है, जो कि मैं बार बार अपने अनअकैडमी के लाइव सेशंस में हमेशा बोलता हूँ, मैटर ये करता है। अगला लाइव सेशन उन्नीस को है बाय द वे, रात को नौ बजे, उसको मिस मत करना। मैंने बस एक चीज़ सोचा उस टाइम पे कि ठीक है यार, अभी मेरे फ्रेंड मनीष को जितना आता है आने दो, बट मैटर क्या करता है कि जब एग्जाम होगा तो एग्जाम से एक रात पहले किसको कितना आता है। तो मेरे मन में बस यही था। एंड जो बाकी के तीन महीने थे उसमें मैंने प्रिपरेशन फुल ऑन एकदम फोकस होके अच्छे से करना शुरू किया। करता क्या था मैं, एक चीज़ जो कि मैं बहुत रिलीजियसली करता था वो था एनसीईआरटी को फॉलो करना। एनसीईआरटी केमिस्ट्री की मैं बात करूँ तो मुझे उसका एक एक लाइन याद था, like literally halo alkane halo arenes जो चैप्टर्स हैं या फिर बायोमोलिकुल्स या पॉलीमर्स, कोई भी चैप्टर बोलो, मुझे मतलब अपने सपने में आंख भी बंद करना मुझे फ्लैशेस दिखते थे कि हाँ यार यहाँ पे ये लिखा हुआ है, यहाँ पे ये टॉपिक है, मुझे सब कुछ इतने अच्छे से याद था। Same goes with physics and maths. Maths का सिलेबस हालांकि बहुत ईजी है जो कि एनसीईआरटी में दिया हुआ है, तो उसके लिए ऑब्वियसली मैं थोड़े अच्छे बुक्स प्रैक्टिस करता था लाइक आर डी शर्मा वगैरह। एंड ये कर करके मैंने प्रिपरेशन करना शुरू किया, ठीक है, आगे वाले टाइम में। अब आगे क्या हुआ वो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ, उसको मिस मत करना क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है पूरी वीडियो का, वो नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा। बट उससे पहले अनअकैडमी पे अभी बहुत इंपॉर्टेंट ऑफर चल रहा है। जनरली वो जो ऑफ देते हैं वो दस परसेंट ऑफ देते हैं, बट उन्नीस तारीख तक वो चालीस परसेंट ऑफ दे रहे हैं। मतलब ये ऑफर शायद ही कभी अनअकैडमी रिपीट करने वाला है। तो अगर तुम अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे थे तो यही राइट टाइम पे है। लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक इट आउट। सब्सक्रिप्शन लेने के टाइम तुमको बस मेरा कोड नोवा फैम यूज करना है, जिससे कि तुमको चालीस परसेंट तक डिस्काउंट मिल जाता है अनअकैडमी पे। उन्नीस तारीख तक है, तो please this is the right time.
इसके साथ साथ 19 फरवरी से अनअकैडमी पे चार न्यू बैचेस शुरू होने वाले हैं, जो कि पहला बैच है वो तुम्हें JEE mains advance 2023 के लिए प्रिपेयर कराएगा, जो दूसरा बैच है वो JEE mains advance 2024 के लिए प्रिपेयर कराएगा, एक तीसरा बैच है जो कि तुम्हें 19 फरवरी से मेंस का क्रैश कोर्स कराएगा 2022 के लिए, एंड जो चौथा बैच है वो तुम्हें इलेवंथ एंड ट्वेल्थ 2022 के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चंस कराएगा।
इसके साथ साथ अगर तुम अनअकैडमी पे सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हो, तुमको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने से ज़्यादा फायदा होगा क्योंकि उसमें तुमको प्लस सब्सक्रिप्शन के सारे फायदे मिलेंगे, प्लस तुमको live mentoring, live doubt solving class मिलेगा और तुम्हारे घर पे तुमको ब्रांडेड नोट्स दिया जाएगा। इनमें से किसी भी चीज़ को अवेल करने के लिए, लाइक मैंने पहले बोला, you just have to use my code Nova fam, क्योंकि इस कोड को यूज़ करने से तुमको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे उन्नीस तारीख तक तो चालीस परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है, नॉर्मली तुमको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। अब अगर मैं boards के टाइम की बात करूँ तो वो टाइम बहुत ही ज़्यादा सैड था। मैं उन लोगों में से हूँ जो कि चीज़ों को बहुत ज़्यादा भूल जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लो मैंने केमिस्ट्री का पूरा सिलेबस खत्म कर लिया है, ठीक है, एंड कल को एग्जाम है, तो ऐसा नहीं है कि मैं एग्जाम में अब बिना पढ़े चले जाऊँगा, ठीक है। मेरा ऐसा सिस्टम है कि अगर मैं एग्जाम से एक रात पहले पूरा सिलेबस को नहीं गो थ्रू करूँगा तो मुझे एग्जाम में कुछ याद ही नहीं आएगा। एटलीस्ट मेरे माइंड में ऐसा था, हो सकता है कि शायद ऐसा नहीं हो, बट एक्चुअल में मेरे माइंड में यही था। तो एक बहुत ही वियर्ड सा फैक्ट बताने वाला हूँ मैं। वो फैक्ट ये है कि बोर्ड के एक भी एग्जाम में फिजिकल एजुकेशन, कॉमर्शियल आर्ट्स जो कि बहुत ईजी लोग मानते हैं, इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, इनमें से किसी भी एग्जाम में मैं रात को सोया नहीं था। लाइक लिटरली जितने टॉपर्स होते हैं ना, सबसे तुम अगर पूछोगे वो यही बोलेंगे कि यार एग्जाम से एक रात पहले मैंने आराम से नींद ली थी, मूवी देखने गया था। मेरे सीनियर्स ने भी मुझे वही एडवाइस किया था। बट मैं ऐसा इंसान कि यार मैं जब रात को बैठूं कि यार चलो सोने चले जाते हैं, मुझे लगता था कि यार मैं ये भूल रहा हूँ, मुझे ये याद नहीं आ रहा है, मुझे रिवीजन करना है, तो मैं पूरी रात बस रिवाइज करता रहता था। ऐसा नहीं था कि मैं मुझे कुछ आता नहीं था, मुझे सब कुछ आता था। It always used to be like मैं बस ऐसे देख रहा हूँ, अच्छा ये, तो ये गंदा जो मेरा आदत था कि मैं लास्ट में रिवाइज करता था रात को सोने से पहले, तो वो इतना ज़्यादा गंदा था कि केमिस्ट्री एग्जाम में जब मैं एग्जाम देने गया था तो I was almost about to puke, ठीक है। इतना ज़्यादा नर्वसनेस था क्योंकि नींद नहीं आ रही थी, सोया नहीं था, बहुत कुछ प्रॉब्लम्स थे। और इसीलिए मैं तुमको ये बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा कि तुम रात को मत सो, डेफिनेटली सो के जाना। मैं बेवकूफ़ था जो कि ऐसा करता था, प्लीज़ ये मत करना, स्लीप इंपॉर्टेंट है। फाइनली मैंने सारे एग्जाम्स दे दिए, ठीक है। अब एग्जाम तो दे दिया, अब आता है रिजल्ट का दिन। अब रिजल्ट में क्या होता है वो बताता हूँ। तो रिजल्ट का दिन आता है, मैंने दोस्तों से पूछना शुरू किया कि तुम्हें कितना मार्क्स आया। मैं चाहता था मैं अपना मार्क्स देख सकता था, लेकिन मेरी हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि मैं जाके अपना मार्क्स कैलकुलेट करूँ, ठीक है, मैं अपना मार्क्स देखूँ, परसेंटेज कैलकुलेट करूँ। तो मैंने दोस्तों को कॉल करना शुरू किया, तुमको कितना परसेंट आया, तुमको कितना परसेंट आया, तुमको कितना परसेंट आया। एंड अलग अलग स्कूल्स में थे ऑब्वियसली मेरे सारे फ्रेंड्स, एंड सबके अलग अलग परसेंटेजेस थे। एंड जो हाईएस्ट परसेंटेज मैंने सुना था उस दिन वो मेरे फ्रेंड मनीष का ही था। It was around 94%। And मेरे को लगा यार मनीष को 94% आया तो मेरा आई थिंक नब्बे वब्बे आ जाना चाहिए, बिकॉज मनीष इज स्टड। सबसे मैंने पूछ लिया एंड मनीष से मैंने पूछा कि यार तेरे को क्या लगता है भाई पूरा अभी कितना किसका हाईएस्ट चल रहा है पूरे शहर में। तो मनीष ने बोला कि यार अभी तक तो शायद मेरा ही हाईएस्ट है। आई एम लाइक भाई मनीष तो स्टड निकला यार अपना, मतलब पहले से पढ़ाई करता था इतना तो हीरो तो था यार मनीष। फाइनली मनीष ने मेरे को प्रेशर डाला कि यार तेरे को भी अपना परसेंटेज देखना पड़ेगा, क्योंकि वो इसलिए देखना पड़ेगा। एंड मनीष वाज वेरी कॉन्फिडेंट कि यार 94 सबसे ऊपर चल रहा हूँ मैं। एंड मेरे घर वाले मेरे को बोले थे यार नहीं ये टाइम आ गया कि तुमको रिजल्ट देखना पड़ेगा। तो मुझे अभी भी याद है मेरा लैपटॉप रखा हुआ था, ठीक है, एंड मेरी मम्मी मेरे साथ थी। मम्मी ने बोला कि लैपटॉप ऑन करो। मैंने लैपटॉप ऑन किया, मैंने अपना एंट्री नंबर डाला जो भी बोर्ड का होता है, जो भी डालना होता है मैंने डाला, एंड रिजल्ट खुला, ठीक है। जैसे रिजल्ट खुला तो नंबर इसी ऑर्डर में थे। द नंबर वाज 95, 95, 95, 98, 71, मैं सैड हो गया, 71 एंड देन 97।
पहले मेरी नज़र इंसान की का नेचर देखो, ये 98 95 मुझे नहीं दिख रहा, मुझे क्या दिख रहा है कि मुझे फिजिकल एजुकेशन में 71 आया है। मेरी नज़र सबसे पहले वहीं गई। मैं सैड हो रहा हूँ कि यार 71 कैसे आ गया, इतना कम कैसे आ सकता है, कुछ गलतियाँ हुई है। बट फिर मेरा दिमाग चमका ना, लगा ओके टॉप फाइव ही काउंट होने वाला है, तो मुझे 71 को काउंट नहीं करके 97 को काउंट करना है। उसके बाद मैंने अपना फ़ोन निकाला कि चलो कैलकुलेट करते हैं, तो कैलकुलेट करना मैंने शुरू किया। तो जब मैंने परसेंटेज निकाला इंटू हंड्रेड, जब मैंने परसेंटेज निकाला the percentage came out to be 96%। Okay, I was like क्या ये क्या हो रहा है, 96% मतलब ये तो शायद ज़्यादा है। मैं फिर से कैलकुलेट करता हूँ। मैंने फिर से कैलकुलेट किया, फिर 96 आ रहा है, फिर से कैलकुलेट किया, फिर से 96 आ रहा है। मतलब मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा था क्योंकि मेरे लिए 96% बहुत ज़्यादा था यार उस टाइम के लिए। लाइक अभी तो मैं बच्चों लोगों का सुनता हूँ तो कोई 97 ला रहा है, कोई 98 ला रहा है, बट मेरे लिए जितना प्रिपरेशन मेरा था, एटलीस्ट मेरे साथ तो ऐसा सीन है यार कि मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा डाउट करता हूँ कितना भी कुछ कर लूँ। तो I was doubting my self यार मुझे तो 96% आ ही नहीं सकता, but it was actually 96%। मैंने फिर मनीष को कॉल किया, मैंने मनीष को बोला कि मनीष परसेंटेज गेस कर। उसने बोला कि 95, 90, 89, मैंने बोला 96। जैसे मैंने 96 बोला, it was exact 96.00000। Manish was like अबे यार, एग्जैक्टली यही वर्ड थे उसके, एग्जैक्टली यही वर्ड थे। आई वाज लाइक अबे यार, ठीक है। तो फिर उसने कॉन्ग्रेचुलेशन विश किया and we are happy, he was also happy. I don't know if he actually was, but he pretended that he is happy. मेरे घर पे सब कोई खुश थे। एंड नेक्स्ट जो चीज़ मैं कर रहा था वो मैं बस ये कर रहा था कि मैं सबसे कॉल करके पता कर रहा था कि कोई ऐसा बंदा है मेरे शहर में जिसको मेरे से ज़्यादा मार्क्स आया हो। तो मैंने बहुत जगह कॉल किया, इस स्कूल के दोस्तों को, उस स्कूल के दोस्तों को, एंड सबका ये आया रिप्लाई कि नहीं, 96 इज़ द हाईएस्ट जो कि हमने सुना है। उसके बाद मेरे दोस्तों ने क्या किया कि एक न्यूज़पेपर वालों को कॉल कर दिया कि हमारा एक फ्रेंड है जिसको 96% आया and this is the highest that we know of, in case you want to cover his article और something then you can visit his home. क्योंकि न्यूज़पेपर वालों ने एक दिन पहले ये कर दिया था कि अगर आपको हाईएस्ट आता है तो आप हमें कॉल कर देना। फिर स्कूल वालों ने भी उन्हें कॉल कर दिया था, कुछ तो ऐसा हुआ था। फिर वो मेरे घर आए and it was the first time जब मेरी पिक्चर ऐसे न्यूज़पेपर में छपने वाली थी। हालांकि टेंथ के टाइम भी छपी थी बट वो ऐसे एक्सक्लूसिव नहीं थी, वो सबके साथ थी। तो ये पहला टाइम था जब मेरा टॉप पे छपने वाला था एंड बाकी लोगों का मेरे नीचे छपने वाला था। तो वो लोग मेरे घर पे आए एंड मैंने एक चीज़ ठान रखा था, ये मेरे बचपन का सपना था कि जब भी मुझे एज अ टॉपर एड्रेस किया जाएगा कहीं पे ना, तो जनरली मैंने टॉपर्स को देखा है ना कि जब भी न्यूज़पेपर्स में उनके फोटो आते हैं वो ऐसे आते हैं, एक ऐसे मोटा चश्मा पहनेंगे जो कि मैं भी पहनता हूँ, फिर बाल ऐसे चंपू सा रखेंगे जो कि अभी मैं रखने लगा हूँ। बट मेरा था कि यार नहीं, मैं अपने हेयर स्टाइल को बहुत कूल रखूंगा एंड चश्मा तो नहीं पहनूंगा। तो जैसे वो मेरे पास आया ना पिक्चर क्लिक करने के लिए, मेरे मम्मी पापा के साथ वाली पिक्चर है, अभी मैं दिखाऊंगा। उस पिक्चर में मैंने क्या किया, पहले तो अपने बाल को खड़ा किया, फिर मैंने चश्मा निकाला और साथ में मेरे मम्मी पापा थे, तो मैं बिल्कुल कूल बन के एक पिक्चर क्लिक कराया। एंड मैं बहुत खुश था कि मैंने ऐसा पिक्चर नहीं क्लिक कराया जो कि एक पढ़ाकू की टिपिकल इमेज होती है ना, स्टीरियोटाइप कर देते कि ऐसा दिखता है, वो ऐसा नहीं था, बिल्कुल बाल वाल खड़े थे, वाज सो हैप्पी। उसके बाद जो न्यूज़ वाले रिपोर्टर थे, न्यूज़पेपर वाले रिपोर्टर अंकल थे, तो उन्होंने मेरे से बोला कि तुमने प्रिपरेशन कैसे किया, आगे क्या करना चाहते हो बताओ। तो मैंने अपने बारे में बताया एंड मैंने ये बोला कि आगे मैं आईआईटी करना चाहता हूँ। अब थोड़ा क्लियर हो गया था मेरा विजन, और साथ में मैं इंटरनेशनल पॉप सिंगर बनना चाहता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने ये बोला ना, मेरे पापा मेरे को ऐसे देखते हैं, ये क्या बोल रहा है? उस रिपोर्टर ने भी मेरे से फिर से पूछा, क्या क्या सिंगर सिंगर लिखना है यहाँ पे? मैंने बोला कि हाँ मुझे पॉप सिंगर बनना है। तो वो हंसने लगा, बट थैंकफुली उन्होंने ऐसा लिख दिया, उन्होंने इसको छाप भी दिया। एंड जब ये पेपर में आता है ना, तो मेरे पापा मेरे को बोलते हैं कि यार सारे लोग मेरे से ये पूछ रहे कि ये क्या लिखा है तुमने, आईआईटी तो ठीक है बट ये इंटरनेशनल पॉप सिंगर क्या होता है। थैंकफुली मैंने आईआईटी भी क्लियर कर लिया, मैं आईआईटी में चला भी गया, एक सपना तो पूरा हो गया। अभी इंटरनेशनल पॉप सिंगर वाला देखना है कि कैसे करते हैं। तो yeah this is my entire story of how I got 96% in my boards. जो मैं इनसाइट तुमको देना चाहता हूँ इस स्टोरी से वो ये है कि नो मैटर तुम्हारे से कितने लोग कितना आगे निकल गए। फॉर एग्जाम्पल मनीष मेरे से बहुत आगे निकल गया था syllabus में, इट रियली डजेंट मैटर। हो सकता है कि उसका ग्राफ ऐसा था, तुम्हारा ग्राफ उससे नीचे रहेगा इनिशियली, बट आगे जाके ऐसा हो जाएगा, तुम उसको क्रॉस कर दोगे। तो don't let him fool you by this graph when your graph is this. Okay, chill करो, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, जो आगे निकल रहा है निकलने दो, तुम्हारा टाइम आएगा, तुम बस अपना काम सही से करते जाओ, ठीक है। जब जागो तब सवेरा, कुछ वेस्ट नहीं हुआ है, कुछ लेट नहीं हुआ है, आज से प्रिपरेशन शुरू करो एंड तुम फोड़ दोगे, ठीक है। मेरे पे भरोसा रखो इस चीज़ का। तो ये थी मेरी कहानी। प्लीज़ कमेंट करके जाना, लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। साथ में नॉर्मल व्लॉग्स तो आते ही हैं जो कि आने वाले हैं। कल एक बहुत इंटरेस्टिंग व्लॉग आने वाला है, उसको don't miss, don't miss that. It's called 5 hours in a 5 star hotel. It was an amazing experience, do check it out, बहुत मजा आएगा उसको देख के। और अनअकैडमी पे जो मैं 19 तारीख को सेशन लेने वाला हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उस पर क्लिक करना, तुमको अनअकैडमी ऐप इंस्टॉल करना होगा, उस ऐप को इंस्टॉल करना, जो भी वहाँ पे खुलेगा वहाँ पे नोटिफाई मी में क्लिक करना, लाइव सेशन पे नोटिफाई मी का ऑप्शन आएगा, नोटिफाई मी में ऑन करने के बाद नोवा फैम कोड डालना, उस कोड डालने के बाद तुमको बहुत सारे लाइव रिकॉर्डेड क्लासेस तुमको रिकमेंड होंगे। मेरा रिक्वेस्ट ये है कि तुम कोई भी क्ला-, क्लास मत देखना, इवन इफ किसी और का भी लाइव चल रहा हो वो भी मत देखना, मेरा पुराना रिकॉर्डेड लाइव होगा वो भी मत देखना। अगर तुम देखोगे तो मैं तुमसे बात नहीं करूंगा, ठीक है। कुछ रीज़न है जिसके कारण मैं ऐसा बोल रहा हूँ, तुमको मेरे पे भरोसा करना पड़ेगा कि तुमको जो पहला चीज़ अनअकैडमी पे देखना है वो होगा 19 तारीख का मेरा लाइव सेशन, जो कि रात को 9 बजे होगा। अगर तुम ये नहीं कर सकते तो मैं बात नहीं करने वाला, ठीक है। बस नोटिफाई मी ऑन करके छोड़ देना। जब 19 तारीख को तुमको नोटिफिकेशन आएगा ना रात को 9 बजे, अच्छा नोवा लाइव आ गया, तब जाके उस सेशन को देखना, ठीक है। दीपांशु राज मेरा रियल नेम है, वो नाम होगा। Now see you on 19th and उससे पहले कल, अब इससे पहले नीचे कमेंट जरूर करके जाना। सी यू। तो वो सारी चीज़ें ठीक है। Let me know in the comment section below कि तुम्हें boards में क्या प्रॉब्लम आ रही है, तुमको क्या लगता है तुम्हारे कितने परसेंट आने वाले हैं, एंड तुम्हें इस स्टोरी से क्या सीखने को मिला।